Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं कंपैरिजन करने वाला हूं Fire-Boltt Ninja 2 Max smart watch versus boAt Flash Edition smart watch. So इस वीडियो में कंपैरिजन में side by side design show करूंगा, क्वालिटी के बारे में बात करूंगा, बैटरी लाइफ के बारे में बात करूंगा, दोनों में से कौन सा वाला बेहतरीन है, जैसे कि मैं कुछ टाइम से यूज़ भी कर रहा हूँ तो मैं मेरा रिव्यू शेयर कर लूंगा। तो आप भी सोचोगे अच्छे से स्मार्ट वॉच परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड थाउजेंड रुपीज से लेकर टू थाउजेंड रुपीज के बीच में। तो ये निंजा वाला मैंने परचेस किया था सिक्सटीन हंड्रेड नाइनटी नाइन का। अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये स्मार्ट वॉच कोई टू थाउजेंड कोई टू थाउजेंड वन हंड्रेड का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था और ये बूट वाला मैंने परचेस किया था नाइनटीन हंड्रेड नाइनटी नाइन का अमेजोन पे। इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये वॉच कोई two thousand four hundred, two thousand nine hundred का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। बॉक्स की बात करें कुछ इस टाइप के आपको बॉक्स देखने को मिल जाएंगे दोनों के, और दोनों के बॉक्स के ऊपर कुछ फीचर्स मेंशन है जो मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। और सबसे पहला हम वॉच के डिज़ाइन की बात करें तो डिज़ाइन के पहले मैं आपको इनके अंदर जो चार्जिंग के केबल से वो शो कर देता हूँ। तो चार्जिंग के केबल के अंदर आपको इतना डिफरेंस देखने को नहीं मिलेंगे। ये है हमारा Fire-Boltt Ninja का चार्जिंग का केबल और ये है हमारा बूट का केबल। तो बूट वाला थोड़ा सा लंबा है as compare to Fire-Boltt वाले से। वायर की क्वालिटी ऑलमोस्ट दोनों के अंदर आपको सेम देखने को मिल जाता है। लेंथ अराउंड आपको टू फीट के करीब दिया गया है और इधर कुछ इस टाइप के यूएसबी के पोर्ट्स दिए गए हैं। स्ट्रैप बता देता हूँ तो दोनों के अंदर आपको सिलिकॉन मटीरियल के स्ट्रैप यूज किए जो कि बहुत ही बेहतरीन और अच्छे क्वालिटी के स्ट्रैप दिए गए हैं। बेल्ट की बात करें दोनों के अंदर आपको हंड्रेड परसेंट स्टेनलेस स्टील के बेल्ट यूज किए गए तो कभी भी जंग वगैरह नहीं लगेगा। इधर Fire-Boltt और इधर बूट की ब्रांडिंग। इस साइड में स्ट्रैप की बात कर ले तो कुछ इस टाइप का आपको स्ट्रैप देखने को मिलेगा। स्ट्रैप्स के जो होल्स है वो बहुत ही ज़्यादा दिए गए तो आपका रिस्ट बहुत ही पतला है तो इस पर भी आपका एकदम परफेक्टली बैठ जाएगा, तो कोई भी ज़्यादा होल वगैरह करने का ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। बैक साइड में कुछ इस टाइप का लुक्स और डिज़ाइन देखने को मिलता है। जैसे कि मैं क्लोजअप लुक बता देता हूँ जिससे कि आपको डिज़ाइन को समझने में और भी ईजी पड़े। और इधर आप इसे स्ट्रैप को चेंज भी कर सकते हो और अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोई न्यू डिज़ाइन या लेटेस्ट डिज़ाइन के स्ट्रैप रहते हैं तो वो वाले भी आप परचेस करके लगा सकते हो। तो इनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। और इधर आपको पूरी की पूरी मेटेलिक बॉडी देखने को मिलेगी, जिसके वजह से बूट वाला वॉच थोड़ा सा वेट में ज़्यादा है as compare to Fire-Boltt वाला। मेटल प्लस आपको प्लास्टिक यूज किया गया है जिसके कारण इसका वेट कम है। और जैसे कि बैक साइड में सेंसर भी दिए गए और इधर Fire-Boltt की ब्रांडिंग, इधर बूट की ब्रांडिंग दी गई, इधर चार्जिंग का पोर्ट दिया गया। दोनों के अंदर आपको मैग्नेटिक चार्जिंग देखने को मिल जाता है। तो जैसे आप अटैच करोगे आपका चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। सो ये हमारा जो कि राइट साइड में चार्जिंग का पोर्ट इस तरह लग जाएगा बूट वाले का। और उसी तरह हम Fire-Boltt वाले की बात करें तो Fire-Boltt वाले का आपको इस टाइप लग जाएगा। साइज की बात करें तो जैसे कि मैं आपको है ना इसका फुल ब्राइटनेस करके ऑन करके दिखा देता हूँ जो फ्लैश लाइट है, तो जिससे कि आपको अंदाजा हो जाएगा डिस्प्ले पे आपको कितना डिफरेंट देखने को मिलेगा। साइज की बात करें ऑलमोस्ट दोनों के अंदर आपको इसका तो वन पॉइंट फाइव के करीब दिया गया और इसका भी वन पॉइंट फोर फाइव के करीब दिया गया है। पर ये वाला राउंड डिजाइन है, ये वाला रेक्टेंगुलर डिजाइन है, तो थोड़ा सा जो कि बूट वाला बड़ा साइज है डिस्प्ले का है कंपेयर टू Fire-Boltt वाले से। तो अब यूआई की बात कर लेते हैं तो इधर आपको जो कि है ना कुछ इस टाइप का यूआई देखने को मिलेगा। और टच की बात कर ले तो टच दोनों के अंदर ऑलमोस्ट सेम रिस्पॉन्स देखने को मिल जाएगा। अब यूआई में जो कि है ना Fire-Boltt वाले के अंदर ज्यादा बेहतरीन यूआई है। इधर आपको सारे के सारे लेफ्ट साइड पे स्वाइप करने पे मेन्यू वगैरह के ऑप्शन आ जाएंगे। उसी तरह हम लेफ्ट साइड पे स्वाइप करेंगे हमारे बूट वाले के अंदर तो आपको मैसेज देखने को मिल जाएंगे।
अब मैं बैक चल जाता हूँ, बटन पे प्रेस करने पे हमारा बैक होएगा, लॉन्ग प्रेस करने पे हमारा जो कि पावर ऑन और ऑफ का ऑप्शन आएगा। इसी तरह मैं लेफ्ट साइड में स्वाइप, राइट साइड में स्वाइप करता हूँ तो स्पोर्ट्स मोड हो गया, स्लीप मोड हो गया, हार्ट रेट हो गया, एक्सरसाइज हो गया, वेदर हो गया, शटर के ऑप्शन हो गया, प्लेयर के ऑप्शन, ये सारे देखने को मिल जाते हैं। उसी तरह मैं बूट वाले के अंदर राइट साइड में स्वाइप करूंगा तो आपको जो कि सारे के सारे मेन्यू के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अब जैसे मैं ऊपर के साइड में स्वाइप करूंगा तो आपको है ना ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे ब्राइटनेस कम करना हो गया या फिर इसे वाइब्रेट ऑन ऑफ करना, थिएटर मोड, फ्लैश लाइट या फिर वेदर क्या चल रहा है वो, और उसके बाद में फिर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। उसी तरह हम इधर ऊपर स्लाइड करेंगे तो आपको ब्राइटनेस कम ज्यादा करना है तो कुछ इस टाइप का यूआई देखने को मिलेगा। तो यूआई जो कि लेटेस्ट Fire-Boltt वाले के अंदर ज्यादा है एज कंपेयर टू बूट वाले से। इधर फ्लैश देखने को मिल जाएगा और मैसेज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो जिसके अंदर हमारे मैसेज जो भी रहेंगे वो शो होएंगे। अब मैं प्रेस करता हूँ और नीचे के साइड में स्वाइप करूंगा तो इधर आपको सारे मेन्यू के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। इधर नीचे के स्वाइप में स्वाइप करने पे आपको जो कि हमारे स्टेप हो गया दिन का जितने भी आप चले हो वो देखने को मिलेगा। अब इसके बाद में फिर नीचे ब्लड प्रेशर हो गया, अब इसके बाद में फिर वेदर हो गया, अब इसके बाद में म्यूजिक, तो ये सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो इस तरह का यूआई है। तो आपको Fire-Boltt वाले के अंदर ज़्यादा मेन्यू देखने को मिल जाते हैं एज कंपेयर टू बूट वाले से। तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि मेन्यू के अंदर आ जाता हूँ तो इधर आपको मेन्यू देखने को मिलता है स्पोर्ट, ब्रीथ, शटर। उसी तरह अब मैं इधर मेन्यू के अंदर आ जाता हूँ तो इधर आपको जो कि मैसेज का देखने को मिलेगा, स्पोर्ट्स, स्लीप का मेन्यू देखने को मिलेगा, एक्सरसाइज, हार्ट रेट जो कि SpO2 दिया गया, वेदर दिया गया, शटर दिया गया, प्लेयर, ब्रीथ, उसके बाद में फ्लैश लाइट, उसके बाद में सेटिंग के अंदर और भी मेन्यू दिए गए जो कि स्टॉप वॉच हो गया, अलार्म हो गया, काउंटडाउन हो गया, ब्राइटनेस का ऑप्शन, वाइब्रेशन का, थिएटर का, रीसेट का। और इधर हमारे जो कि बूट वाले के अंदर आपको कुछ कम मेन्यू देखने को मिलेगी, जैसे स्पोर्ट, ब्रीथ हो गया, शटर हो गया, ब्लड ऑक्सीजन, स्पोर्ट वॉच हो गया, और find my phone, screen, sleep हो गया, वॉच फेसेस हो गया, रीसेट और पावर ऑन ऑफ। तो यही आपको मेन्यूज देखने को मिल जाते हैं। और स्पोर्ट्स के अंदर जाओगे तो आपको walking, running, cycling, climbing, yoga, basketball, football, badminton, skip और स्विमिंग देखने को मिलेगा। उसी तरह हम Fire-Boltt वाले के अंदर स्पोर्ट्स मोड के अंदर जाएंगे तो इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, जो कि ये हमारा स्पोर्ट ने इधर इन्होंने एक्सरसाइज दिया हुआ है। तो एक्सरसाइज के अंदर हम क्लिक करेंगे तो वॉकिंग हो गया, रनिंग हो गया, साइकिलिंग हो गया, स्कीपिंग हो गया, बैडमिंटन, बास्केटबॉल एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा, फुटबॉल, स्विमिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, climbing, tennis, golf, yoga, inner door, indoor cycling, free training हो गया, ट्रेनिंग, रनिंग एंड उसके बाद में क्रिकेट, सिटअप्स ऑन फुट और कबड्डी, इंडोर, ऐसे काफ़ी सारे जो कि ज़्यादा मेन्यू इसके अंदर ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। सो ये तो पूरा यूआई डिज़ाइन हो गया और मेन्यू के ऑप्शन हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बैटरी लाइफ के बारे में। तो बैटरी लाइफ दोनों का सेवन डे का दिया गया है, पर दोनों का आप फ़ोन के एप्लीकेशन के थ्रू कनेक्ट करके यूज़ करोगे तो सेवन डे सिक्स डे चल जाएगा। और हैवी यूसेज करोगे, जैसे कि काफ़ी ज़्यादा नोटिफिकेशन आपने चालू किया हुआ है, पाँच छः नोटिफिकेशन हो गए, तो इसके कारण आपका चार से पाँच दिन का दोनों वॉच के अंदर बैटरी लाइफ देखने को मिल जाएगा। अब ये एप्लीकेशन किस टाइप के वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके पहले जैसे कॉल की बात कर लेते हो तो बूट वाले के अंदर आपको कॉल आएगा तो इसे आप कट कर सकते हो, म्यूट नहीं कर सकते हो। Has compare to Fire-Boltt वाले के अंदर जो भी कॉल आएगा इसे आप कट भी कर सकते हो और म्यूट भी कर सकते हो। तो ये चीज़ मुझे बहुत ही ज़्यादा यूजफुल लगी Fire-Boltt वाले के अंदर, क्योंकि फ़ोन हमारा दूर पड़ा रहता है और हमें जो कि देख लेते हैं जिसका भी कॉल आया वो मुझे अटेंड नहीं करना है, बस म्यूट कर देना है कोई भी मेहमान वेहमान है या दूसरे कमरे में। तो ये चीज़ मुझे Fire-Boltt वाले के अंदर ज़्यादा बेहतरीन लगी। तो म्यूट का ऑप्शन जो कि बूट वाले को भी देना चाहिए और इन फ्यूचर हो सके यूआई के अंदर अपडेट करके वो म्यूट का ऑप्शन दे दे। बूट के वॉच के एप्लीकेशन की बात करें तो इधर आपको बूट वेरेबल करके देखने को मिलेगा। तो इसके अंदर आपको इस सारे के सारे नीचे मेन्यू के ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो इधर जो भी मेन्यू है वो सारे विजिबल है और इस एप्लीकेशन को आप डायरेक्ट डाउनलोड करके भी देखना चाहते हो तो देख सकते हो। तो जिसके अंदर step count, calories, heart rate, profiles के अंदर सारे ऑप्शंस हो गए। इधर alarm, find my device, camera, alert settings के अंदर जो सेटिंग के ऑप्शन हो गए वो सारे के सारे देखने को मिल जाते हैं। उसी तरह हम जो कि बात कर लेते हैं Fire-Boltt वाले की, तो Fire-Boltt के अंदर आपको डी ए फिट एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। तो इसके अंदर आपको ऐड डिवाइस करना है। तो जैसे कि एक फ़ोन से दो डिवाइस कनेक्ट नहीं हो सकती, तो इसके लिए मैंने बूट वाली ही कनेक्ट की, अभी ये वाली डिवाइस ऐड नहीं की है। तो इसके अंदर भी आपको ये सारे मेन्यू के ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में ऐड डिवाइस करोगे तो अलार्म, अदर अपग्रेड्स, नोटिफिकेशंस के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। नोटिफिकेशन के अंदर आप जो भी नोटिफिकेशन ऑन करना चाहते हो वो सारे कर सकते हो। इसके बाद में भी प्रोफाइल, गोल, गूगल फिट वाले ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो एप्लीकेशन आप डायरेक्ट प्ले स्टोर से डाउनलोड करके भी देख सकते हो। अब चार्जिंग टाइम की बात करें तो दोनों का कंप्लीट चार्ज होने में लग जाता है डेढ़ घंटा, one hour and thirty minute, twenty minute तक वो डिपेंड करता है। चार्जर पे भी पाँच वोट से दस वोट के चार्जर से मैं चार्ज करता हूँ तो इतने टाइम में कंप्लीट चार्ज हो जाता है। अब लास्ट क्वेश्चन आता है दोनों में से कौन सा वाला परचेस करना चाहिए। सो, मेरे हिसाब से अब लास्ट क्वेश्चन आता है दोनों में से कौन सा वाला परचेस करना चाहिए। तो मेरे हिसाब से मुझे जो कि है ना, मैंने ये बूट वाला काफ़ी टाइम से यूज़ किया, ये वेट में भी ज़्यादा है। अब मैं थोड़े टाइम से जो कि ये Fire-Boltt वाला यूज़ कर रहा हूँ तो ये वाला मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल लगा एज़ कंपेयर टू बूट वाले से, ज़्यादा लाइट वेट भी है और हाथ में भी आपको जो कि ना अच्छा लगेगा। जो कि ये वाला थोड़ा सा बड़ा भी लगता है तो आपके रिस्ट थोड़ा सा ज़्यादा वगैरह है, मोटा है तो आपको ये थोड़ा बड़ा लगेगा, नहीं तो ऐसा लगेगा कि घड़ी बहुत ज़्यादा बड़ी पहन ली है एज़ कंपेयर टू हाथ के रिस्ट से। और जैसे कि जो मेन है मेरा कॉल का म्यूट करने का, बाइक वगैरह चला रहे हो देख लिया भाई कॉल नहीं अटेंड करना है, कट भी नहीं करना, तो म्यूट करने का ऑप्शन ये आपको सबसे बेहतरीन इसके अंदर देखने को मिल जाता है। और मेन्यू के ऑप्शन भी ज़्यादा दिए गए Fire-Boltt वाले के अंदर एज कंपेयर टू बूट वाले से। सो आपका बजट जैसे कि सिक्सटीन हंड्रेड सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ के करीब है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप Fire-Boltt वाले की ओर जा सकते हो। और आप जो कि राउंड वॉच के दीवाने हो, राउंड वॉच ज़्यादा पहनना पसंद करते हो तो आप बूट वाले की ओर जा सकते हो। बिल्ड क्वालिटी इसकी भी बहुत ही प्रीमियम हो, दोनों आपको पूरे वाटर प्रूफ देखने को मिल जाता है। तो स्विमिंग के दोनों के अंदर ऑप्शन है, आप पहन के स्विमिंग वगैरह कर सकते हो। बटन की बात करें तो आपको जो कि इधर राउंड बटन है तो टर्न करने पे कुछ भी नहीं होएगा, बस ओनली प्रेस करने पे बैक और जो कि आगे पीछे मूव होएगा। और इधर भी आपको सिंगल बटन देखने को मिल जाता है। सो ऑलमोस्ट दोनों वॉच के बारे में मैंने सभी चीज डिटेल में बता दी है, कुछ भी चीज मैं भूल गया रहा तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये Fire-Boltt वाला मैंने परचेस किया था सिक्सटीन हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज का, अमेजन पे इसके डिफरेंट डिफरेंट सेलर है। सेम ये वॉच कोई एटीन हंड्रेड नाइनटीन हंड्रेड का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये बूट वाला मैंने परचेस किया था 1999 का। इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है। सेम स्मार्ट वॉच कोई 2400, 2900 का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। और ये वीडियो आप 2022 या फिर 2023 में देख रहे हो तो सिक्स सिक्स मंथ में हमारे स्मार्ट वॉच अपडेट होते रहते हैं। जो लेटेस्ट वाले रहेंगे इनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.